ब्रहुभाजी के दुर्गा कवच में वर्णित नौ दुर्गा नौ विशिष्ट आउशधियों में विराजमान हैं। ये नौ दुर्गा वास्तों में देव्य गुणों वाली नौ आउशधियां हैं। ये वशधियां प्राणियों के समस्त रोगों को हरने वाली और रोगों से बचाय रखने के लिए कवच का काम करने वाली हैं। ये समस्त प्राणियों की पांचू ग्यानेंद्रियों और पांचू करमेंद्रियों पर प्रभावशाली हैं। नोदुर्गा को लेकर धार्मिक और आध्धात्मिक महात्तो है ही, साथ ही स्वास्ति की लिहाज से भी नौरात्र का महात्वपूर्ण स्थान है, विशेश महात्तो है। नोदुर्गा के नो रूपों को आउशदियों के प्रतीक के तोर पर भी जाना जाता है। मारकंडिये चिकित्सा पध्धती और दुर्गा कवच में इसका उलेक है। नो आउशदि स्वरूपों को सरुप्रथम मारकंडिये चिकित्सा पध्धती के रूप में दर्शा है गया। और चिकित्सा प्रणाली के इस रहस्य को ब्रुम्भा जी द्वारा उपदेश में दुर्गा कवच कहा गया। इसलिए प्रतेक देवी आईरवेद की भाषा में मनुष्य की प्रतेक बीमारी को ठीक करने के साथ ही रक्त का संचालन, उचित और साफ करने का काम करती है। आईरवेद में इन आउशदियों को समस्त प्राणियों के रोगों को हरने वाली कहा जाता है। तो सम्मंधित रोगों में भी नौरात्र शुब फल देने वाले साबित होंगे। देवी के इन स्वरूपों को हम स्वास्त की संजीवनी देने वाला मान सकते हैं। नोदुर्गा का नौम रूप सिद्धदात्री है जिसे नाराहिनी या शतावरी कहते हैं। शतावरी बुद्ध बल एवं वीरे के लिए उत्तम औशदी है। रक्त विकार एवं वात पित शोध नाशक और हिर्दे को बल देने वाली महा शती है। शतावरी का जो मनुष्य नियम पूर्वक सेवन करता है उसके सभी कष्ट दूर हो जाते हैं। इससे पीड़ित व्यक्ति को सिद्धदात्री देवी की आराधना करनी चाहिए। शतावरी का संचालन उचित एवं साफ कर मनुष्य को स्वस्थ करती है। अता मनुष्य को इनकी आराधना और इन आउशदियों का सेवन करना चाहिए। नौरात्र के नौ दिनों में देवी मा के आउशदिय महत्व की चर्चा की। यदि आपने अभी तक हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आपसे अन्रोध है कि सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट्स भी दें। धन्यवाद। देवी मा की गृपा आप पर सदयव बनी रहे। जै मादुर्गे।